दोस्तों वैसे हमारे आस्मान की सुन्दरतों को बढ़ाने के लिए पंचियों का बहुती बढ़ा हात है और इन पंचियों में से कुछ इतने सुन्दर पंचियों होते हैं जिने देखकर हमें उन्हें पालने का मन करता है और कुछ इतने खतरनाक होते हैं कि उनको देखकर हमा कारी रोक आप जाती है कुछ पंची बादल को चीडते वे आसमान में अपने पंक फैलाते हैं और वहीं कुछ पंची जमीन पर काफी रफतार से तोड़ने लगते हैं आज हम इस वीडियो में कुछ ऐस ही पंचीओं के बारे ने बात करने वाले हैं चलिए आज हम आपको दुनिया के सबसे विशाल पंची से मिलवाने जा रहे हैं जो उड़ तो नहीं सकता लेकिन जमीन पर काफी रफतार से भागता है लेकिन पंची की हाइट 9 फूर्ट तक होती हैं यह है आपका विशाल पंची ओस्ट्रेच इसका वजन 155 किलो तक होता है और यह पंची जमीन पर 70 किलो प्रती गंटे की रफतार से भागता है और इसका जीवन काल 75 साल का होता है यह पंची जंगल के राजा शेर तक से भीड़ जाता है और इसकी सबसे बड़ी ताकत है इसकी आख और मजबूत चोच जिससे यह किसी भी जान वर के चान ले सता है लेकिन क्या होगा जब यह आस्ट्रेच बंचीयों के राजा मोर से भ जालते हैं मोर एक बड़ा पंची है जिसकी लंबाई चोच से लेकर पूच तक 100-15 सेंटीमिटर तक होती है और इसका वजन 4-6 किड़ों तक होता है और इसकी संदरता सभी को अपनी तरफ आकरशित करती है लेकिन यह पंची गुसे में इतने खतरनाग जानोरों को भी मार वजयता है जिनके बारे में आप सोच भी नहीं सकते इसकी सबसे बड़ी ताकत है इसके मजबूत पंचे और इसकी चोच जो किसे भी जीव को घायर करने में शक्षाम है अगर ऑस्ट्रेश और मोर की लड़ाई होती है तो जंग का विजयता हम ऑस्ट्रेश को बनाते हैं क् कि ऑस्ट्रेश की रफतार मोर से जादा होती है और जाफी बड़ादी होता है मोर का हमला जादा कम भी तरीके से घायल नहीं गर पाएगा लेकिन ऑस्ट्रिश का एक ही बार मोर को सही से मार देगा दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो अमारे चानल को सब स्क्राइब करें